नमस्कार देवी और सज्जनों आज मैं आपको बताऊँगा किसका हैपी बर्थेडे कब आता है चलिए दोस्तों इस्टार करते हैं लेकिन उससे पहले सस्क्राइब कर लीजे और लाइक जरूर कर दीजेगा और अगर मैंने किसी क्रिकिटर का बर्थेडे छोड़ दिया हो त इस वक्त उनकी एज 46 यर्ज है और उनका होम टाउन है मुंबई उन्होंने टेस्ट में डेब्यू 15 नौमबर 1989 में किया था पाकिस्तान के खिलाफ उन्होंने ODI में 18 दिसमबर 1989 में पाकिस्तान के खिलाफ और T20 में 1 दिसमबर 2006 साओथ अफ्रिका के खिलाफ दोस्तों जो अगले आते हैं वो है MS Dhonisar MS Dhonisar का बर्थेड़े 7 जुलाई में आता है उनकी डेट आप बर्थ 7 जुलाई 1981 है और अभी वो 38 यर्ज के हैं उनका होम टाउन राची है उन्होंने वंडे में डेब्यू 23 दिसंबर 2004 में किया था बागना देश के खिलाफ और टेश्ट में डेब्यू 2 दिसंबर 2005 में किया था शीरलंका के खिलाफ और T20 में डेब्यू 1 दिसंबर 2006 में साथ अफ्रिका के खिलाफ दोस्तों अब बात कर लेते हैं विराट कोली सर की विराट कोली सर का बर्थ डे पांच नौवमबर में आता है उनकी टेट आप बर्थ पांच नौवमबर 1988 है अभी वो 31 एर्ज के हैं और उनका होम टाउन है डेली उन्होंने ODI में डेब्यू किया था 18 आगस 2008 में शीरलंका के खिलाफ टेस्ट में डेब्यू किया था 20 जून 2011 वेस्ट इंडिस के खिलाफ और T20 में डेब्यू किया था 12 जून 2010 जिंबाबे के खिलाफ दोस्तों अब बात कर लेते हैं रोई शर्मासर की रोई शर्मासर का बर्थिडे 30 अप्रेल में आता है जो की आने वाली है उनकी डेट आप बर्थ है 30 अप्रेल 1987 अभी वो 32 एर्ज के हैं और उनका होम टाउन है नागपूर उन्होंने ODI में डेब्यू किया था 23 जून 2007 में आइरलेंड के खिलाफ टेस्ट में डेब्यू किया था 6 नौवमबर 2013 वेस्ट इंडिस के खिलाफ और T20 में डेब्यू किया था 19 सब्टेंबर 2007 वर्चिस इंग्लेंड के खिलाफ दोस्तों अब बात कर लेते हैं शिकरदवनसर की शिकरदवन सर का बर्थेडे 5 डिसेंबर में आता है उनकी डेट आप बर्थ 5 डिसेंबर 1985 है और अभी वो 34 यर्ज के हैं उनका होमटाउन डेली है उन्होंने पहला ODI जो खेला था डेब्यू किया था 20 अक्टूबर 2010 और स्टेला एक खिलाफ टेस्ट में डेब्यू किया था 14 March 2013 और स्टेला एक खिलाफ और T20 में डेब्यू किया था 4 जून 2011 वेस्ट इंडिस के खिलाफ दोस्तों जो अगले खिलाडी है वो है अहर्दिक पांडेसर हार्दिक पांडेसर का बर्थेडे 11 अक्टूबर में आता है और उनकी डेट आप बर्थ है 11 अक्टूबर 1993 और अभ देब्यू किया था 26 जुलाई 2017 शीरलंक के खिलाफ और T20 में डेब्यू किया था 26 जनवरी 2016 और उस्ट्रिया के खिलाफ दोस्तों जो अगले वो है केल राहूल सर का बर्थेडे 18 अप्रेल में आता है उनकी डेट आप बर्थ है 18 अप्रेल 1992 और अभी वो 28 येर्स के है उनका होमटाउन है मैंगलोर उन्होंने ODI में डेब्यू किया था 11 जुन 2016 में जिंबाब्य के खिलाफ टैस्ट में डेब्यू किया था 26 दिसंबर 2014 और T20 में डेब्यू किया था 18 जुन 2016 जिंबाब्य के खिलाफ दोस्तों जो अगले आते हैं उनका नाम है शेर सायर सर शेर सायर सर का जो बर्थ डे आता है वो 6 दिसंबर में आता है उनकी डेट ओब बर्थ है 6 दिसंबर 1994 अभी वो 25 साल के है और उनका होमटाउन है मुंबई उन्होंने ODI में जो डेब्यू किया था 10 दिसंबर 2017 में शिर इंगलेंड के खिलाफ और अभी वो टेस्ट खेले नहीं हैं। इंगलेंड के खिलाफ। इंगलेंड के खिलाफ। दोस्तों जो अगले आते हैं वो है जस्पृत भुम्रासर जिनकी बॉलिंग का कुई जवाब नी है। उनका बर्थडे 6 दिसंबर में आता है। उनकी डेट आप बर्थ है 6 दिसंबर 1993 अभी वो 26 साल के हैं। और उनका होम ताउन है एमदवाद। उन्होंने टेस्ट में डेव्यू 5 जनवरी 2018 साउथ अफरीका के खिलाफ। ODI में डेव्यू 23 जनवरी 2016 और स्टिलाए खिलाफ। T20 में डेव्यू 26 जनवरी 2016 और स्टिलाए के खिलाफ किया था। दोस्तों जो अगले हैं वो है बुम्रेशर कुमार सर। उनका बर्थेडे 5 फरवरी में आता है। उनकी डेट ओव बर्थ 5 फरवरी 1990 की है। और वो अभी 30 साल के है। उनका होमटाउन मेरट है। ODI में डेव्यू उन्होंने 30 दिसंबर 2012 में किया था। पाकिस्तान के खिलाफ। टेस्ट में डेव्यू 22 फरवरी 2013 में किया था उस्टिलाय खिलाफ। टी टॉन्टी में डेव्यू 25 दिसंबर 2012 में किया था पाकिस्तान के खिलाफ। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज लाइक करें और सब्सक्राइब जरूर कर दें। अगर किसी का बर्थेडे छूड़ गया है वह अगले पार्टम में कवर कर दूँगा क्योंकि वीडियो वरना कुछ जादा ही लंबी हो जाती है।